Hello everyone, welcome to Pick Up Maths. Myself Arushi Chatnani. इस वीडियो में हम क्लास नाइन के chapter number thirteen surface areas and volumes के Exercise 13.7 के क्वेश्चन नंबर नाइन को सॉल्व करेंगे। Question is a heap of wheat is in the form of a cone whose diameter is 10.5 meter and height is 3 meter. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हीप ऑफ वीट यानी गेहूं का ढेर गिवन है जो कि कोन शेप में है। इसका डायमीटर गिवन है 10.5 मीटर और हाइट गिवन है 3 मीटर। Find its volume, इसका हमको वॉल्यूम फाइंड करना है। The heap is to be covered by canvas to prevent it from rain. इस हीप को बारिश से बचाने के लिए कैनवास से कवर करना है। स्टूडेंट्स कैनवास एक काइंड ऑफ क्लोथ होता है जिसे हम त्रिपाल कहते हैं, तो कैनवास से इसको कवर करना है। Find the area of canvas required, कितना कैनवास रिक्वायर्ड होगा ये हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ डायमीटर गिवन है 10.5 मीटर और हाइट गिवन है 3 मीटर। स्टूडेंट्स हमको वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम के लिए रेडियस रिक्वायर्ड होगा, तो हम यहाँ से रेडियस निकाल सकते हैं क्योंकि आपको पता है डायमीटर का हाफ होता है रेडियस, तो रेडियस हो जाएगा 10.5 बाई टू। अब मैं स्टूडेंट्स इसका पॉइंट हटाना चाहूँ तो मुझे डिनोमिनेटर में 10 मल्टीप्लाई पर करना होगा क्योंकि यहाँ पे एक डिजिट का पॉइंट है। तो ये हो जाएगा 105 और 2 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 20। अब 105 और 20 दोनों 5 से डिविजिबल है, 5 से डिवाइड करते हैं 105 को तो आएगा 21 और 20 को 5 से डिवाइड कीजिए तो आएगा 4, तो ये हो गया 21 बाई 4 मीटर। 21 को 4 से डिवाइड करेंगे तो स्टूडेंट्स आएगा 5.25 मीटर। अब हमको निकालना है volume of heap of wheat. ये heap of wheat students cone shape में है तो वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला लेगा which is equals to one by three pi r square h. तो वन बाई थ्री पाई का value twenty two by seven. R students यहाँ पे मैं ट्वेंटी वन बाई फोर लूँगी क्योंकि इससे कैलकुलेशन ईजी होगा। तो स्क्वायर है तो ट्वेंटी वन बाई फोर दो बार मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई एच यानी थ्री। अब स्टूडेंट्स हाइट मीटर में है, रेडियस भी मीटर में है तो वॉल्यूम भी मीटर में होगा, लेकिन हमेशा वॉल्यूम जो है क्यूबिक में होता है तो ये मीटर क्यूब होगा। अब देखिए इस थ्री से इस थ्री को कैंसिल कर सकते हैं। 22 और 4 दोनों 2 से डिविजिबल है, 22 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 11 आएगा, 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 आएगा। 21 को 7 से डिवाइड कर सकते हैं तो यहाँ आ जाएगा 3। अब 1 multiply 11 is 11, 11 multiply 3 is 33, 33 multiply 21 is 693। Denominator में 2 multiply 4 which is equals to 8 metre cube. अब 693 को 8 से डिवाइड कर लेते हैं। देखिए एट एट ज़ा होता है 64, इन्हें सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वैल्यू आएगा 5। अब इस 3 को नीचे ले लेते हैं तो 53 हो गया। अब एट सिक्स ज़ा करेंगे तो ये आ जाएगा 48, 53 से 48 को माइनस करेंगे स्टूडेंट्स तो 5 आएगा। यहाँ हम लगा लेते हैं पॉइंट, पॉइंट की वजह से हो जाएगा यहाँ पे एक ज़ीरो, तो ये हो गया 50। अब एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट होगा, तो इन दोनों को माइनस करेंगे तो आएगा 2।
पॉइंट की वजह से हम जीरो पुट कर सकते हैं, तो एट टू जा करेंगे, ये हो जाएगा सिक्सटीन, अब ये फोर हो जाएगा। पॉइंट की वजह से हम जीरो पुट कर सकते हैं, तो ये हो गया फोर्टी। अब एट फाइव ज़ा होता है फोर्टी, तो सब्ट्रैक्ट किया तो रिमाइंडर हो गया जीरो। दैट मीन्स वैल्यू आ गया है eighty six point six two five metre cube. तो वॉल्यूम मिल गया है forty six point six two five metre cube. अब हमको निकालना है एरिया ऑफ कैनवास रिक्वायर्ड। अब हम लिखेंगे एरिया ऑफ कैनवास रिक्वायर्ड। तो स्टूडेंट्स देखिए, ये जो कैनवास है वो कहाँ लगेगा, क्योंकि इस हीप का जो बेस है वो तो ज़मीन के साथ टच होगा, सिर्फ कैनवास जो है इसके कर्व सरफेस में लगेगा। तो area of canvas required equals to curve surface area of the heap is equals to curve surface area of heap. और हीप जो है स्टूडेंट्स वो कोन शेप का है, तो that means curve surface area of cone का फॉर्मूला लग जाएगा। तो curve surface area of cone का फॉर्मूला होता है पाई आर एल। तो स्टूडेंट्स आर रेडियस ये हमारे पास है, लेकिन एल स्लैंट हाइट जो है वो हमारे पास नहीं है। तो पहले हमको स्लैंट हाइट निकालना पड़ेगा। अब स्लैंट हाइट कैसे निकालते हैं वो देख लेते हैं। यहाँ पे स्लैंट हाइट का फॉर्मूला होता है square root of H square plus R का स्क्वायर। तो square root of H, H था स्टूडेंट्स थ्री, तो थ्री का स्क्वायर। अब आर का स्क्वायर, स्टूडेंट्स आर जो है मैं यहाँ ट्वेंटी वन बाई फोर ना लेके इस बार फाइव पॉइंट टू फाइव ले रही हूँ, इससे कैलकुलेशन ईजिली आएगा। तो आर का स्क्वायर यानी फाइव पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होगा नाइन और फाइव पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर होगा twenty seven point five six two five. इन दोनों को प्लस करते हैं तो वैल्यू आएगा thirty six point five six two five. अब स्टूडेंट्स हमको इसका स्क्वायर रूट निकालना है, तो स्क्वायर रूट देखिए लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकालते हैं हम यहाँ पे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, पेयरिंग करना होगा। तो पॉइंट के पहले वाले जो डिजिट है उसको पेयरिंग कर लेते हैं, ये पेयरिंग हो गया। पॉइंट के बाद वाले को भी पेयरिंग कर लेते हैं, ये और ये अब पेयर में हो गया। अब हम करते हैं इसका स्क्वायर रूट को फाइंड आउट। तो सिक्स सिक्स होता है थर्टी सिक्स, ये तो कैंसिल हो गया। अब मुझे इस पॉइंट के बाद वाले फिफ्टी सिक्स को नीचे लाना है, तो स्टूडेंट्स मुझे पहले यहाँ पॉइंट लिखना पड़ेगा। अब मैं इस फाइव सिक्स को नीचे ला सकती हूँ। सिक्स मल्टीप्लाई किया था तो सिक्स प्लस भी करना पड़ेगा, तो वन टू हो गया। अब स्टूडेंट्स वन टू के साथ में मैं क्या मल्टीप्लाई करूँ जो फिफ्टी सिक्स से छोटा है या फिफ्टी सिक्स के बराबर है। मैं वन मल्टीप्लाई करूँगी तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन आ जाएगा, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन जो है फिफ्टी सिक्स से बड़ा होगा, तो मुझे क्या करना होगा, जीरो से मल्टीप्लाई करना होगा। तो मैं जीरो से मल्टीप्लाई कर देती हूँ। जीरो से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया जीरो जीरो, और फिफ्टी सिक्स से जीरो मल्टीप्लाई किया तो फिफ्टी सिक्स आ गया। अब मैं क्या कर सकती हूँ, ये टू फाइव जो पेयर में है इसे नीचे ला सकती हूँ, तो ये हो गया फाइव सिक्स टू फाइव। मैंने जीरो से मल्टीप्लाई किया था स्टूडेंट्स, तो जीरो प्लस भी करना पड़ेगा, तो अब ये हो गया वन टू जीरो।
अब मेरे को इसके साइड में क्या मल्टीप्लाई करना होगा स्टूडेंट्स, तो जो है फाइव सिक्स टू फाइव आए या इससे छोटा है, तो one two zero four multiply करते हैं। तो four multiply four is sixteen, यहाँ वन कैरी हो जाएगा। Four multiply zero is zero plus one one, four multiply two is eight, four multiply one is four. मैं फाइव से मल्टीप्लाई करूँगी स्टूडेंट्स तो बड़ा नंबर आएगा, इसलिए मैं यहाँ पे फोर से कर रही हूँ। तो यहाँ मैं फोर से मल्टीप्लाई कर लेती हूँ, तो ये हो गया फोर एट वन सिक्स। अब सब्ट्रैक्ट करते हैं, फिफ्टीन में से सिक्स माइनस करेंगे स्टूडेंट्स तो यहाँ आ जाएगा नाइन। अब यहाँ से हमने वन बोरो किया था, one minus one is zero. अब ये है फिफ्टी सिक्स स्टूडेंट्स, इसको हम सिक्सटीन बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, sixteen minus eight is eight. Five से बोरो करेंगे तो ये फोर हो जाएगा, तो फोर माइनस फोर is zero, तो एट जीरो नाइन आया। अब स्टूडेंट्स वन टू जीरो फोर में हमने फोर मल्टीप्लाई किया था तो फोर प्लस भी करना पड़ेगा, तो ये हो गया वन टू जीरो एट। अब वन टू जीरो एट जो है स्टूडेंट्स एट जीरो नाइन से बड़ा है, तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे पॉइंट से दो जीरो लगाना होगा। अब मैं इसको eight zero nine double zero बना चुकी हूँ। अब मुझे इसमें क्या मल्टीप्लाई करना होगा, जो eight zero nine double zero आए या इससे छोटा है। तो स्टूडेंट्स मैं इसे सिक्स मल्टीप्लाई करूँगी, क्योंकि I know that कि सिक्स में इसके वैल्यू इससे छोटा आएगा, सेवन से करूँगी तो बड़ा आएगा। तो one two zero eight six multiply six कर लेते हैं, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है। अब six multiply eight is forty eight plus three fifty one, one five आ जाएगा। Six multiply zero is zero plus five five, six multiply two is twelve, one carry, six multiply one is six plus one seven, तो सेवन टू फाइव वन सिक्स आया। अगर मैं सेवन से करती हूँ स्टूडेंट्स तो बड़ा आता है, इसलिए मैंने सिक्स से ही डायरेक्ट कर लिया है। तो seven two five one six. अब सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, ये बारह की वजह से ये टेन बन जाएगा, ये हो जाएगा फोर, ये नाइन बन जाएगा, तो यहाँ से नाइन माइनस वन एट हो जाएगा, ये एट हो जाएगा तो एट माइनस फाइव थ्री हो जाएगा। अब ये टेन जो है ये टेन बनेगा स्टूडेंट्स, तो टेन माइनस टू एट होगा, एट से बोरो लेंगे तो ये सेवन हो जाएगा, seven minus seven is zero, तो एट थ्री एट फोर आया है। अब स्टूडेंट्स देखिए रेडियस जो है हमने टू डिजिट तक लिया हुआ है, तो यहाँ पे भी हम इसको टू डिजिट तक लेंगे, तो सिक्स पॉइंट जीरो फोर सिक्स तक हम ले लेते हैं इसे, तो सिक्स पॉइंट जीरो फोर सिक्स। अब हम इसको टू डिजिट तक करेंगे स्टूडेंट्स तो हमको राउंड ऑफ करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट जीरो फाइव मीटर। अब हमको एल मिल गया, अब हम वैल्यूज पुट कर सकते हैं। अब स्टूडेंट्स पाई का वैल्यू पुट करते हैं twenty two by seven, radius का वैल्यू फाइव पॉइंट टू फाइव ले लेते हैं यहाँ पे, एल, एल का वैल्यू आया था six point zero five round off में। अब स्टूडेंट्स ये फाइव पॉइंट टू फाइव है, सेवन से डिवाइड कर सकते हैं इसे, सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव, क्योंकि दो डिजिट का पॉइंट है तो ये point seven five, zero point seven five. Twenty two multiply zero point seven five multiply six point zero five करेंगे तो वैल्यू आएगा ninety nine point eight two five. अब स्टूडेंट्स हम एरिया निकाल रहे हैं, यहाँ ये यूनिट मीटर में है तो यहाँ यूनिट आएगा मीटर स्क्वायर, तो एरिया का हमेशा होता है मीटर का स्क्वायर, तो हमको एरिया ऑफ कैनवास रिक्वायर्ड मिल चुका है ninety nine point eight two five metre square. This is our answer. हमने वॉल्यूम भी निकाल लिया, एरिया भी निकाल लिया, that means question number nine is completed. In the next video we will start exercise 13.8। Till then be safe and good bye.